गुड इवनिंग एवरिवन आज हम लग बात करने वाले हैं मोबल सेटप के बारे में मेरे जो लास्ट के छे वीडियो है उसमें मैंने बहुत एक प्रॉब्लम फेस किया था मतलब रेकॉर्डिंग करते समय वोईस कॉलिटी अच्छा नहीं था मेरा तो उसके बज़ा से मैंन करना मत बुलना भाईयो अच्छा अब हम लोग फ्रोडर की आंग बोक्सिंग करते हैं और उसके बात हम लोग पूरा के पूरा सेटप कर देते हैं अब हम लोग यह जो बोया माइक है उसको पहला अंबोक्सिंग कर देते हैं और देखते हैं उसके साथ क्या-क्या हम लोग को प्रोड़क्त मिले हैं कॉम्प्लिमेंटरी बोक्सिंग तो बहुत ही अच्छे से किया है अमेजन वालों में यह है स्टैंड यह केबल जिससे हम लोग 3.5 का जैक मिला है यह और यह ऑडियो केबल जिससे हम लोग माइक और फोन को आइटेच करेंगे और यह अच्छा क्वालिटी का पाउच दिया है बोया जिसमें यह यह माइक अंदर नई पकड़ने के लिए दिया है तो यह जो माइक है इसके अंदर ही रहने देते फर्स तो अभी हम लोग क्या करेंगे इसको निकल देते हैं यह जो है अपना मोबाइल होड़ा इसके बज़े से यह सेट अब बहुत अच्छा दिखेगा इसके उपर हम लोग को इसे अटेच करना है तो अभी हम लोग यह गोरिला पॉड़ पर इस होल्डर को माउंट करेंगे तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा यह थोड़ा स्कुरू टाइट करके लगाना पड़ेगा तो लेट मी शोओ यह अग्दम इज़ी है एक बार हो जाए आपकी वाइस कॉलिटी अच्छे से हो जाएगी अपने सबसे फिट कर लेना सेकेंड यह जो मिनी होल्डर है उसको इसको इसके ऊपर माउंड कर देना है तो आभी हम लोग कर देते हैं वेट अब अब कर दोस्तों यह जो बोया माइक है इसको यह होल्डर एडप्टर से कनेक कर देते हैं यह जो आपको स्क्वेर दिख रहा है उसको इस स्क्वेर के अंदर फिट कर देने का है तो यह कुछ इस तरह से मोबाल व्लोगिंग सेटप दिखता है और इस नोट लुक अगली मुझे तो बहुत ही अच्छा पसंद आया है आपको बता देता हूँ यह जो मैं बात कर रहा हूँ यह है बोया माइक सेटप से और इसकी कोज़िट आपको कैसी लगी और में जो कमेंट करके बता देना है As always I am Akshay Baswan signing off my channel Akshay Vlogs तो इसकी कोज़िव खब कर दो लुड़िवार यह जो यह जो लाए जो इसकी कोज़िए